जय हिंद दोस्तों, क्या हाल है? एक्चुअली काफ़ी सारे महंगे फ़ोन की वीडियो बन गई ना, तो एक बजट में हो जाए। तो हम लोगों का आइडिया सिंपल था, बजट दस हज़ार रुपये, उसमें 5G Phone लेना है। तो यहाँ पे सबसे पहले तो अभी दस हज़ार रुपये अगर बजट है तो 5G Phone की तरफ बिल्कुल देखा जा सकता है, हमारे पास ऑप्शंस हैं। लावा ब्लेज टू है, स्पेसिफिकेशन भी सही है इसके।
ये Poco M6 कैसा रहेगा?
एक्चुअली इसको लेने का इतना सेंस नहीं बनता अभी। Poco M6 की जगह Poco M6 Pro ये मिल जाएगा nine thousand triple nine rupees में। तो Poco M6 तो अभी हटा देते हैं लिस्ट से। और पता है Poco M6 Pro की कहानी, एक्चुअली Redmi 12 आया था, ये वही सिमिलर फोन है पोको ब्रांडिंग के साथ, लेकिन क्योंकि ये पोको की तरफ से तो इसका प्राइस और कम है, nine thousand triple nine rupees का मिल रहा है, four G B RAM, one twenty eight G B storage. तो ये भी एक ऑप्शन है। एक और ऑप्शन है Moto G thirty four, ten thousand triple nine rupees है, four G B RAM, one twenty eight G B का। और सैमसंग गैलेक्सी एफ फोर्टीन भी है। आप इनमें से अगर आपको स्पेसिफिक कोई पसंद है आप ले सकते हैं। लेकिन हमने जो आपस में डिस्कस किया, इनफैक्ट मैंने Twitter पे ट्वीट भी किया था, तो उसमें भी ज़्यादातर लोगों ने Poco M6 Pro और Moto g34 का नाम लिया। और हमने भी आपस में जब बात किया, ये दोनों फोन के नाम लिस्ट में निकल के आ रहे हैं कि हाँ भाई इन पे बात किया जा सकता है। तो हमने डिसाइड किया इन्हीं दोनों का comparison किया जाए इस वीडियो में। याद रखिएगा इस वीडियो का किसी भी ब्रांड से कोई लेना देना नहीं है, लेना देना है आपसे, क्योंकि महंगे महंगे फोन की वीडियो ठीक है, बट बजट में बहुत सारे लोग फोन बाय करते हैं, इसलिए वीडियो ला रहे हैं। तो शुरू करते हैं। वैसे आप सब्सक्राइब कर दीजिए। ये है दोनों फोन के बॉक्स। वैसे दोनों फोन के बॉक्स में चार्जर मिलेगा, लेकिन Moto g34 के साथ बैक कवर नहीं है, Poco M6 Pro के साथ बैक कवर दिया हुआ है। और दोनों फोन वैसे five thousand M H battery के साथ आते हैं। मोटोरोला बॉक्स में 20 वोट का चार्जर देता है, पोको बॉक्स में 22.5 वोट का चार्जर देता है। चार्जिंग सपोर्ट सिमिलर है, 18 वोट। खैर फिजिकली अगर बात करें तो जाहिर सी बात है, देख के आपको लग रहा होगा जो मोटोरोला का फोन है ज्यादा कॉम्पैक्ट है। ये उनको ज्यादा पसंद आएगा जिनको थोड़ा कॉम्पैक्ट साइज या हैंडी फोन ज्यादा पसंद है, क्योंकि इसके comparison में जो Poco M6 Pro है ये थोड़ा वाइडर है, चौड़ा फील होता है, इसकी Display भी बड़ी है, अभी Display भी बात करेंगे। और Moto g34 में पीछे ये वीगन लेदर है। सेम टाइम जो पोको है नॉर्मल पॉलीकार्बोनेट यानी कि प्लास्टिक है, और शाइनी है तो पीछे फिंगरप्रिंट के निशान पड़ रहे हैं जो मेरे पास कलर है। वैसे मोटोरोला में भी नॉन वीगन लेदर ऑप्शन मिल जाएंगे, प्लास्टिक बैक होगा। और बात करें वैसे देखो आप Poco M6 Pro में ऊपर आईआर ब्लास्टर है, जिसको नहीं पता वो भाई इससे मतलब आप एसी टीवी कंट्रोल कर सकते हो, जो भी सपोर्ट करते हैं, एज अ रिमोट की तरह काम आता है। बाकी मोटोरोला में यहाँ पे secondary noise cancellation mic extra है, थ्री पॉइंट फाइव जैक दोनों में मिल जाएगा, टाइप सी पोर्ट है। स्पीकर लेकिन यहाँ पर मोटोरोला का डुअल स्टीरियो स्पीकर है, पोको में सिंगल है और वो फील होता है क्लियर, मोटोरोला का स्पीकर बेटर है। और दोनों फोन में फिजिकल फिंगरप्रिंट स्कैनर है साइड में, दोनों ठीक काम करते हैं, आपके सामने है। और दोनों ही फोन में हाइब्रिड सिम स्लॉट है, चाहे दो सिम लगाइए या फिर एक सिम एक मेमोरी कार्ड। और अगर बात करें कनेक्टिविटी की तो यहाँ पर डुअल बैंड वाईफाई दोनों में मिल जाएगा। और भाई दोनों फोन बजट में है, बट स्टिल दोनों में आपको four G plus carrier aggregation मिल जाता है, ये अच्छी बात है। मोटोरोला में थर्टीन फाइव जी के बैंड है और पोको में सेवन फाइव जी बैंड है। और वी ओ एन आर सर्विस की बात करें, पोको में एक सॉफ्टवेयर अपडेट से इसे पुश किया गया था, ये रहा स्क्रीनशॉट, मोटो में अभी नहीं है। सेम टाइम अगर फ्रंट से बात करते हैं वो Display, आपको तो देख के लग रहा होगा कि भाई पोको की Display बड़े साइज की है। एक्चुअली पोको 6.79 इंच, ये एक फुल एच डी प्लस Display है, 90 हर्ट्ज के साथ आता है। सेम टाइम मोटोरोला 6.5 इंच की ये एक एच डी प्लस Display है, लेकिन ये 120 हर्ट्ज है। ध्यान दीजिएगा, पोको फुल एच डी प्लस है लेकिन 90 हर्ट्ज के साथ, मोटोरोला एच डी प्लस है लेकिन 120 हर्ट्ज के साथ। अब आप कहोगे क्या करें, पोको फुल एच डी प्लस दे रहा है, यहाँ ये बेटर दे रहा है, ये 120 हर्ट्ज दे रहा है, यहाँ ये बेटर दे रहा है। मैं हूँ ना प्रैक्टिकल चीजें बताने के लिए, दोनों Display से आपका काम सही चल जाएगा, बट स्टिल क्योंकि comparison है, फर्क तो है। मोटोरोला वाली Display 120 हर्ट्ज है तो वो स्क्रोलिंग में जहां पे 120 हर्ट्ज सपोर्ट करेगा थोड़ा स्मूथ लगेगा, लेकिन स्क्रोलिंग तो एक अलग मुद्दा है। जब आप वीडियो वगैरह देखते हो, पोको वाले की जो मुझे दिखा कि थोड़ी सी वेरी स्लाइटली, ज्यादा बड़ा डिफरेंस नहीं है, लेकिन कलर्स थोड़े बेटर आते हैं Poco M6 Pro में। और अगर ब्राइटनेस की बात करें, दोनों Display सिमिलर ब्राइट है, इंडोर में कोई दिक्कत नहीं, आउटडोर में ऐसे प्राइस के हिसाब से ठीक ब्राइट लगती है, लेकिन जब मैंने दोनों को धूप में देखा थोड़ा सा ज्यादा ब्राइट है Poco M6 Pro। तो यहाँ पे पोको को Display का एक प्लस पॉइंट मिलता है, लेकिन इसको आप जमीन आसमान वाला अंतर मत मानिएगा। और Performance की बात करें तो Performance भी दोनों अपने प्राइस पॉइंट पे अच्छा दे देंगे आपको। कैसे? पोको की बात करें तो ये फोर जेन टू प्रोसेसर के साथ आता है। मोटोरोला की बात करें ये स्नैपड्रैगन 695 प्रोसेसर के साथ आता है। दोनों अपने प्राइस में बढ़िया प्रोसेसर के साथ आते हैं, दोनों यूएफएस 2.2 स्टोरेज के साथ आते हैं। रैम दोनों में LPDDR4X है। अंतुतु स्कोर अगर आप चेक करेंगे, मोटोरोला का 4.38 लाख के आसपास आ रहा है और 4,10,000 के आसपास आता है पोको का। इंपॉर्टेंट पॉइंट, मेरे पास ये जो मोटोरोला g34 है ये एट जी बी रैम वाला वेरिएंट है। सेम टाइम जो मेरे पास पोको है ये फोर जी बी रैम वाला वेरिएंट है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट था, क्योंकि अगर आप सिमिलर वेरिएंट लेंगे तो Performance में कोई बहुत बड़ा फर्क नहीं देखने को मिलेगा। आपके डे टू डे लाइफ दोनों संभाल सकते हैं, दोनों अपने प्राइस के हिसाब से अपने जो Performance को जस्टिफाई कर देते हैं। लेकिन यहाँ पे मैं एक बात बताता हूँ आपको, सेंसर्स भी सारे दे रखे दोनों में सिमिलर है। मोटोरोला क्लीन यूआई के साथ आता है, एंड्रॉइड 14 बेस्ड है। हालांकि क्लीन तो अभी थोड़ा सा मोटोरोला का जो बजट फोन आते हैं इनमें भी अब कुछ एक्स्ट्रा चीजें आने लग गई, जैसे Moto g34 में कुछ शॉपिंग एप्लीकेशन के फोल्डर बन जाते हैं, इनको अनइंस्टॉल करना पड़ेगा, हो जाता डिसेबल। सेम टाइम पोको की बात करें, ब्लोटवेयर्स काफी सारे हैं, तो इसको एक एक करके सेट करना पड़ेगा। और एक चीज तो आप जानते ही होंगे कि जो मोटोरोला का फोन है वैसे क्लीन है, सिंपल सा फोन होता है, ज्यादा कुछ चीजें ढूंढनी नहीं पड़ती, सब कुछ सामने सामने है, आपको कुछ जेस्चर्स वगैरह जो मोटोरोला के मिलते हैं वो मिलता है। सेम टाइम आपका जो पोको है भाई कस्टम यूआई है, फीचर्स ज्यादा मिलेंगे। फॉर एग्जाम्पल इसमें कॉल रिकॉर्डिंग का ऑप्शन भी मिल जाएगा, इनका डायलर आता है। कॉल रिकॉर्डिंग तो आप मोटो में भी कर पाओगे, बट वो अनाउंसमेंट करेगा या फिर बीप बीप वाला टाइप सेट कर सकते हो। और सॉफ्टवेयर अपडेट की बात करें तो मोटोरोला में सॉफ्टवेयर अपडेट इतने जल्दी आते नहीं है, आपको ही पता है। पर यहाँ पे अच्छी बात यह है कि एटलीस्ट एंड्रॉइड 14 के साथ आता है। हालांकि बोला गया है कि एक साल का इसको एंड्रॉइड अपडेट, तीन साल का सिक्योरिटी अपडेट मिलेगा मोटोरोला को। और अगर बात करें Poco M6 Pro की, तो इसमें एंड्रॉइड 13 आया था, लेकिन अभी इसको एंड्रॉइड 14 हाइपर ओएस 14 का अपडेट मिल चुका है। ऑफिशियली मुझे कंफर्म नहीं है कि और कितना मिलेगा, बट चांसेस है इस पे दो साल का एंड्रॉइड अपडेट और तीन साल का सिक्योरिटी अपडेट अप्लाई होगा। और अगर दो हुआ तो उसमें से एक तो आ ही चुका है। तो यूआई आप अपने हिसाब से थोड़ा पसंद कर लीजिए, क्योंकि Performance में बड़ा फर्क नहीं है। फर्क कहाँ दिखेगा पता है? कैमरा में। मोटोरोला में 50 megapixel main camera, 2 megapixel macro और 16 मेगापिक्सल की सेल्फी है। सेम टाइम पोको में 50 मेगापिक्सल मेन कैमरा है, दूसरा एआई कैमरा है या फिर उसे आप डिजाइन कैमरा बोल सकते हो, और फ्रंट में 8 मेगापिक्सल की सेल्फी है। तो मैंने इनसे फोटोज भी क्लिक किए, मैंने इनसे वीडियो भी शूट किया। वैसे तो सेल्फी से शुरू कर लेते हैं सबसे पहले। सेल्फी यहाँ पर मोटोरोला की 16 मेगापिक्सल है, मेगापिक्सल भी ज्यादा है और रिजल्ट वाइज फोटोज में डिटेल्स भी ज्यादा है। सेल्फी बेटर लगेगी आपको मोटोरोला की। सामने लाइट मेरे फेस पे पड़ रही है। मोटोरोला में नॉइज है, लेकिन यहाँ पर वीडियो काफी सही, मतलब स्किन समझ में आ रही है क्या कैसे बियर्ड या फेस, और पोको में व्हाइट व्हाइट हो गया पूरे फेस पे। तो अभी मैं क्या करूंगा ना, यहाँ लाइट एकदम ऑफ करके देखता हूँ कौन कैसा बैलेंस करता है। ओके, तो एकदम ये डार्क पार्ट है, मतलब अंधेरा एकदम। तो यहाँ पर भी फेस ज्यादा क्लियर है मोटोरोला में, अच्छी खासी लाइट है यहाँ पर। सो कहीं ना कहीं मेरा फेस बैकग्राउंड मोटोरोला ज्यादा बेटर बैलेंस कर रहा है। अब आते हैं मेन कैमरे पे। मेन कैमरा से मैंने कई फोटोज क्लिक करी है एक्चुअली, और इन फोटोज को अगर आप ध्यान से देखते जाओ अलग अलग कंडीशन की है। सबसे पहले ये समझ में आता है कि हाँ भाई मोटोरोला ज्यादा वाइब्रेंट कलर शो करता है, कलर ज्यादा बूस्ट करता है, थोड़ा सैचुरेटेड साइड रहता है, वो आपको डिफरेंट डिफरेंट कलर या फेस पे भी नोटिस होगा। सेम टाइम पोको में क्या है, ये थोड़ा नेचुरल साइड रहता है, इनफैक्ट समटाइम्स कलर थोड़ा कम भी दे देता है। जैसे ये वाली फोटो, इसमें जो टेबल है रेड कलर, ये भी एकदम नया था, इसने ज्यादा ही लो कर दिया पोको ने, और मोटोरोला ने थोड़ा सा ज्यादा रेड कर दिया। लेकिन इसके साथ मेजोरिटी ऑफ फोटोज में मोटोरोला में डिटेल्स बेटर मिलते हैं। अगर आप जूम करते हो फोटोज को ना, डिटेल्स अच्छे हैं, शार्पनेस ज्यादा बेटर है, तो वो चीज है। इनफैक्ट अंधेरे में ये फोटो क्लिक करी है, मोटोरोला में ज्यादा विजिबल है फोटो। नाइट मोड ऑन करने के बाद भी ऐसा नहीं कि पोको बेटर निकल जा रहा है। और मैंने वीडियो भी शूट किया, ten eighty P thirty F P S video shoot कर सकते हो आप। तो वीडियो क्वालिटी इस प्राइस रेंज में जिस हिसाब से आना चाहिए डिसेंट वीडियो ही मिलेगी, जानते हो आप, ठीक ठाक टाइप वीडियोस आपकी निकाल देंगे दोनों फोन। दोनों वीडियो स्टेबल नहीं दिख रहे, हालांकि मोटोरोला में आपको ई I S on करने का ऑप्शन मिल जाता है। जैसे ही मैंने ऑन किया, ये देख सकते हो मोटोरोला ई I S apply करके वीडियो ज्यादा स्टेबल कर सकता है। अब आपको फर्क दिख रहा होगा वीडियो फुटेज में। तो यस, यहाँ पर मैं ये कह सकता हूँ कैमरा डिपार्टमेंट में थोड़ा कलर तो मोटोरोला ज्यादा बूस्टेड और वाइब्रेंट दे रहा है, बट डिटेल्स एंड सारा कुछ मिला के तो यहाँ पे Moto g34 का कैमरा बेटर लग रहा है। आई होप मैंने सारा कुछ बता दिया होगा इन दोनों फोन के बारे में। और जैसा मैंने कहा बहुत सारे ऑप्शन थे, लेकिन इन दोनों में अगर आपका मन में कंफ्यूजन है कौन सा लेना चाहिए, टू बी ऑनेस्ट इसमें थोड़ा सा मिक्स जवाब भी हो सकता है। मिक्स मतलब भाई ये nine thousand triple nine rupees का है, दस हजार रुपए मिल गया मुझे, और जो यूजर बजट फोन लेता है उसके लिए तो पांच सौ रुपए की वैल्यू होती है। तो प्राइस के हिसाब से ज्यादा बेटर डील लगी Poco M6 Pro। लेकिन सेम टाइम अगर आप बजट बढ़ा सकते हो एक हजार, आप दोनों का बजट है आपका दस भी है ग्यारह भी है, मोटोरोला g34 एक और बेटर ऑप्शन है। इसको थोड़ा बेटर बोलने का इसका कैमरा बेटर है, वो भी एक रीजन था। बाकी दोनों फोन में से ऐसे हंड्रेड परसेंट क्लियर विनर नहीं है कोई, थोड़े प्रोज एंड कॉन्स दोनों के आपने देख लिए होंगे। तो रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप डिसीजन ले सकते हैं आसानी से, वीडियो बहुत हेल्प करेगी। और इसमें एक पॉइंट ऐड कर देना चाहूंगा, सर्विस सेंटर भी पता कर लीजिएगा आपके घर के आसपास कौन सा है। वैसे तो जरूरत ना पड़े आपको कभी जाने की, लेकिन अगर जरूरत पड़ गई तो जहां आप आसानी से जा सके, सर्विस मिल सके, वो भी बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिसे हम कई बार ध्यान नहीं देते। बाकी बुरे दोनों नहीं है, सिलेक्ट आपको करना है। सब कुछ बता दिया, तो अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए। मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में।